एक छोटी सी ट्रिक जिसके माध्यम से आप अपने 3G स्मार्टफोन में 4G का सिम चला सकते हैं इसके लिए आप एक छोटा सा सैटिंग करना होगा, एक छोटी से अप इस्टॉल करनी होगी और आप अपने 3G फोन में 4G का लुप्त उठा सकते हैं जो कि 3G से आपको 4G फोन पर अपग्रेड नहीं करना होगा तो चलिए शुरू करते हैं Step 1 यदि आपका स्मार्ट फोन 3G नेटवुक पर काम करता है और उससे Reliance Jio 4G SIM इस्तमल करना है तो उसमें ये दो फीचर्स का होना बहुत ज़रूरी है पहला कि आपका फोन Android KitKat का होना चाहिए उनका Operating System Android 4.4 KitKat होना चाहिए या इससे अधिक MediaTek Chipset होना चाहिए इससे अधिक MediaTek Chipset का मतलब ये है कि आपका फोन 4.4 KitKat के लावा Marshmallow और Lollipop होना चाहिए या इससे उपर का भी वर्जन हो सकता है Step No.2 3G स्मार्टफोन में Reliance Jio 4G Sim यूज करने के लिए यूजर को एक एप इंस्टॉल करनी होगी जिसका नाम है MTK Engineering Mode है इस एप का Size 169K भी है अगर आप अपने 3G स्मार्टफोन में 4G चलाना चाहते हैं 4G Reliance Jio चलाना चाहते हैं तो आपको MTK Engineering Mode एप इंस्टॉल करनी होगी जिसकी Size भी बहुत छोटी है Step 3 में हम देखते हैं कि MTK Engineering Mode एप से स्मार्टफोन में कुछ Advanced Settings आज जाती है यह Setting MTK Engineering Mode के अंदर MTK Setting मेनू में होती है इससे Service Mode भी कहते हैं आप यहां Left Side उपर देख सकते हैं यहां पे यह Android Setting लिखा हुआ है और नीचे MTK Setting लिखा हुआ है यहीं से आपको Advanced Setting करनी होती है नमबर 4 हम देखेंगे कि जब आप एप को आप ओपन करेंगे तो इसके Engineering Mode में जाकर Mobile Specific Code को डाल दें इसके बाद MTK Setting Network Selection Preferred Network Option में जाएं यहां पर Left Side में देखिए मैंने Slide में बताया है कि यह सारी चीजे कहां आपको मिलेगी यहां पर देखिए Auto Answer, Band Mode, CFU, Modem, Test, Network Setting और Network Information है तो यहां पर आप MTK Setting में जाकर Network Selection करेंगे यह आपका नीचे से Second Number है Network Selection और इस पर आप क्लिक करके आगे की Option को देखेंगे Step No.5 है कि यहां Network Mode में आपको अब GSM और WCDMA के साथ 4G LTE Network की Option भी दिखाई देंगे यहां 4G Network सिलेक्ट करें इससे Setting को सेव करने के बाद Smartphone को Restart कर लें अब Phone 4G Network सपोर्ट करेगा यह छोटी सी ट्रिक से आप अपने 3G Phone में Reliance Geo का 4G SIM चला सकते हैं अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो तो मेरी वीडियो को Like जरूर करें Comment Box में जाके Comment लिखें अगर आपको यह वीडियो से कुछ अच्छा लगा हो या आपको Benefit लगा हो तो आप बताईए तो मैं इसके Live वीडियो भी आपके लिए बताऊंगा और मेरे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें जिससे मैं हर सब्ता नई नई वीडियो डालता हूँ और वो वीडियो सीधे आपके Mail में या आपके Notification Box में जाएगा जिससे आपको मेरे द्वारा बनाई गई नई नई टेकनिकल चीजे सीखने को मिलेगी थैंक यू आपका टेकनिकल गुरू रिशी कपूर जै हिंद जै भारत